युहन्ना की पहली पत्री, चौथा अध्याय परमेश्वर का आत्मा, तुम इसी रिती से पहचान सकते हो, कि जो कोई आत्मा मान लेती है कि यिश्य मसी शरीर में होकर आया है, वह परमेश्वर की ओर से है, और जो कोई आत्मा यिश्य को नहीं मानती, वह परमेश्वर की ओर से नहीं, और वही तो मसी के विरोधी की आत्म जिसकी चर्चा तुम सुन चिके हो कि वह आने वाला है और अब भी जगत में हैं। इसी प्रकार हम सत्य की आत्मा और भ्रम की आत्मा को पहचान लेते हैं। हम उसके द्वारा जीवन पाएं। प्रेम इसमें नहीं कि हमने परमेश्वर से प्रेम किया। पर इसमें हैं कि उसने हम से प्रेम किया और हमारे पापों के प्रायश्चित के लिए अपने पुत्र को भेजा। हे प्रियो जब परमेश्वर ने हम से ऐसा प्रेम किया तो हम को भी आपस में प्रेम रखना चाहिए। परमेश्वर को कभी किसी ने नहीं देखा। यदि हम आपस में प्रेम रखे तो परमेश्वर हम में बना रहता है और उसका प्रेम हम में सिध्ध हो गया है। इसी से हम जानते हैं कि हम उसमें बने रहते हैं और वह हम में। क्योंकि उसने अपने आत्मा में से हमें दिया है और हमने देख भी लिया और गवाही देते हैं कि पिताने पुत्र को जगत का उध्धार करता करके भेजा है जो को यह मान लेता है कि यिश्यू परमेश्वर का पुत्र है परमेश्वर उसमें बना रहता है और वह परमेश्वर में और जो प्रेम परमेश्वर हमसे रखता है उसको हम जान गए और हमें उसकी प्रतीती है परमेश्वर प्रेम है और जो प्रेम में बना रहता है वह परम है वैसे ही संसार में हम भी है प्रेम में भै नहीं होता बरन सिद्ध प्रेम भै को दूर कर देता है क्योंकि भै से कष्ट होता है और जो भै करता है वै प्रेम में सिद्ध नहीं हुआ हम इसलिए प्रेम करते हैं कि पहले उसने हम से प्रेम किया यदि कोई कहे कि मैं रखे तो वह जूटा है क्योंकि जो अपने भाई से जिसे उसने देखा है प्रेम नहीं रखता तो वह परमेश्वर से भी जिसे उसने नहीं देखा प्रेम नहीं रख सकता और उससे हमें यह आग्या मिली है कि जो कोई परमेश्वर से प्रेम रखता है वह अपने भाई से भी प्रेम रखे